नमस्कार दोस्तों मैं रविंद्र कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पत्वाय टैक्ट में और आज की इस वीडियो में हम अपनी एसेश्टिक क्लास को आगे बढ़ाते हुए बात करने वाले हैं मंगल ग्राय के बारे में इससे पहले हमने वीडियो बनाया था सुकर ग्राय के बारे में और बुद्ध ग्राय के बारे में और प्रत्री के बारे में उन वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उनें भी देख लिए क्योंकि आपन मैंने उन बागे तरी ग्राय के बारे में साही इंफोर्मेशन दे सबसे निकर्टम गिरा है मैंसे एक है पिर्थ्री के से पहले जो पढ़ता है वो शुक्र पढ़ता है और पिर्थ्री के बाद जो गिराता है वो आता है मंगल मंगल तो हम आज बात करने वाले हैं मंगल पहले नमबर पर जो सोल मंदल का गिराय है वो है बुद्ध बुद्ध शुक्र पर्थ्वी और चोथे नमबर पर मंगल बात करेंछा दो आज पतीक नाज और नमबर यो घ्राव है मंदल के अजम है वोज दुद्ध सुनहें पर गिरिया है यृद्धा तो हम मंगल की बात कर रहे थे मंगल प्राचिन और धारणाव के अंसार यूनान के लोग है यूनान के लोग इसको एक अन्डी नाम से जानते थे जिसको कहते हैं सेहरस यूनारी के लोग इसाथ सेरस के नाम से भी फुकारते हैं इसके अलावा वो जो मंगल को है मंगल को यूकरे उतमानते हैं यह तो थी प्राचीन और धारणवों की बात लेकिन अगर साइंस के दिश्ट्रि से देखा जाए तो मंगल के लिए ग्रहा है और जैसा प्रिस्ट्रि ग्रहा है वैसी मंगल है और साइंस की साथ यहां पर बहुत सी रोचक गटना होती हैं और इसके बारे कुछ रोचक बाते हैं हमके तो उनहीं भातों के वाले में उडिकर में प्राचीन अरद्धार्ण के वाले मेंप के बारे में यह पर बात नहीं करेंगे मंगल उडम 성 bending आजिए सूरी से दुरी के कर्म में देखा जाए , सूरी से अगर दुरी कर्म में देखा जाए तो मंंगल कर जो है सूरी और मंगल के Base कर स्थे जो डिस्टन्स है वो है 22 क्रोर 79 यूाइन क्लोमेटर से मंगल की जो दोरी है वह है बाइस करोड़ उन्हें से नाइन लाख किलोमेटर और यह सोर मंडल का सात्वा सबसे बढ़ है साथवा सबसे बढ़ है साथवा सबसे बढ़ ग्राइब आठ ग्राउंड है मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि मंगल ग्रह की जो सर्फिस है यालिकि जो हां की धर्ती है उस धर्ती पर आयरन ओक्साइड की अधिक मात्रा पाई जाती है जिसके कारण मां की धर्ती लाल दिखाई देती है और लाल दिखाई देने कारण ही मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है कि इसकी साथ मंगल ग्रह पर भी जिसे धर्ती पर रिटू परवरतन होते हैं वैसे ही मंगल ग्रह पर भी रीटू परवरतन होता है यहां पर रीटू होती है यहां मंगल ग्रह में परवर्तन होता है और मंगल ग्रह सूरे की परिक्रमा करने में 687 दिन का समय लेता है मंगल का एक वर्स जो होता है वो 687 दिन का होता है और यहां का जो एक दिन है एक दिन की बात की जाए तो एक दिन यहां पर 24 गंटे से कुछ जादे होता है कि ज्यादा होता है कि जादा होता है कि द्सक्तिफ्पव एक दिन 24 गंटे का होता है वायसे मंगल ग्रह एक दिन 24 गंटे से ठोड़साइद टाइम का होता है कि इसके मंगल ग्रेय में तरह उफ गेह के पित्ती हैं चांद ये इसी मंगल के रहे के भी उपगिरे हैं और मंगल के पास दो गए हैं जिनमेंसे एक का नाम है फोबस और दूसरे का नाम है डिमोस फोबस और डिमोस दो गरह मंगल के हैं फोबस अगर फोबस की बात की जाये तो फोबस एक ऐसा उपगिरे है जो पूरे सौल मंडल में अपने उपगिरे के सबसे निकटम है तो इसके अलावा जो फोबस का व्यास है जो फोबस का व्यास है और फोबस का व्यास है कितना है वो बहुत कम है बाई पॉइंट शे किलो मीतर कमाति नियानी कि यानि कि जो मंगल के दूण दोंगे रहे हैं अगर इन दोनों के बाद कि या साइज मी ज्यादे बढ़े नहीं हैं छोटे-छोटे बिविद्ध रहे हैं एक है लिए hybrid अवारे कोई नीटर है है और फोबस एक आमात ऐसा उपगराय है जो अपने गुज़ए ग्रह के सबसे पास है और यह इस उपगराय की एक हथ बात हो जाह है, यह जो उपगराय है, यह उपगर है हर 100 साल में, हर सो साल में परती एक सो वर्ज में मंगल ग्रह के 1.8 मीटर पास आ जाता है यानि कि जो फोबस उपगिरया है ये मंगल का ऐसा उपगिरया है जो हर सो साल में मंगल के 1.8 मीटर पास आता जा रहा है और इस हिजाब से अगर देखा जाए तो अगले 5 क्रोड वर्षों में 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 ये वाला ग्रह मंगल के पास आ जाएगा और इस से टक्रा जाएगा यानि अगले 5 क्रोड वर्सों में फोबस जो है क्या होगा मंगल के पास आएका और मंगल से तक्रा जाएगा और जिसकी करण या तो तूट का मंगल के चाड़ और चेकर लान लेगा या फिर टक्रा कर इस से दूर चला जाएगा कुछ भी हो सकता है इसके अटना ये तो पक्क तुपड़ों में डिवाइड हो जाएगा और वो टुपड़े मंगल के ही चारोल चक्र लगाने लगाने लगें हाला कि इससे काफी तब आई होगी लेकिन इसका व्यास कम होने की वज़े से इससे ज्यादे नुक्सान नहीं होगा अगर मंगल करहें गुरुत्वकर्षन की ब अगर कोई सो किलो का व्यक्ति सो किलो का व्यक्ति मंगल ग्रहा पर जाता है तो वहां पर उसका वज़न मात 37 किलो होगा 37 किलो गराम ही होगा याने कि इतना डिफ्रेंस यहां के गुरुत्वकर्षन में है पिर्थी के मुकाबले काफी कम गुरुत्वकर्षन मंगल ग्रहा क है अगर स own मंडल एक सबसे पर्वत की बात करें तो फिर वह सबसे ओंचे पर destruction है वह सब्सक्राइब है जिसका नाम है ओलंप और मिंप मौंज Allampid Mons जो है Mangal Grave पर सबसे उचा परवत है और यह पूरे सोरमंदर का भी सबसे उचा परवत है और इसकी जो उचा है वो है 24 किलोमेटर हमारी जो अर्थ है माउन्ट आवरेष्ट है माउन्ट आवरेष्ट है माउन्ट आवरेष्ट है है हिसकी उच्छाई जो है और अगर इसकी बात की जाए जो सबसे ऑच्छा पर्वत की जाए तो वह कहां पर है वह मंगल ग्रया पर जिसका नानधा ओलंपी मौंस और जिसके उचाई कि दिने चोबिस किलो मेटर और यह सबसे उच्छा परवस्थिखा रहे हैं मंगल घ्रा जो ओस्तन तापमान है मंगल घ्राका जो जो तो आप मान है और सट आपमान है तापमान वो है 55 degree celsius यानि कि यहां का टाइमपरिश्या 55 degree celsius ओसत होता है इससे जादे भी होता है और इससे कम भी होता है अगर difference की बात की जाए तो यहां पर तापमान में काफी difference पाया जाता है जो difference 133 degree तक पहुच जाता है अगर यह maximum degree celsius में है और minimum की बात की जाए तो 27 degree celsius यानि कि इसका difference 17 degree celsius से लेकर 133 degree तक पहुच जाता है और अगर औस तापमान की बात की जाए तो वो है इसका 55 degree celsius अगर मंगल ग्रह की बात हम इसलिए करें कि वहां पर जीवन की आसंकल क्यों है क्योंकि मंगल ग्रह पर जो पानी की संकेत मिले हैं यहां पर पानी के संकेत मिले हैं जिसके कारण मंगल को अगला घर माना जा रहा है और अन्नी घर उपर पानी की संकेत नहीं मिले हैं और इस Woods pengum सब्सक्राrie सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर मिली है पानी और पानी और कर रह जाती है इसके बाद पर शुक्ति यह चलती जाती इसके शाहिं यहां पर इस प्रकार की संद्रचनाई भी मिली हैं जिसे संकेत मिलता है कि यहां पर किसी समय पानी हुआ करता था अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूले और आने वाले बगस अभी वीडियो के सबसे पहले नहीं देखी है तो उनको भी देख लीजी क्योंकि वहां पर मैंने इन ग्रहों के बारे में सारी जितने कोशन बन सकते हैं वो डिसकस किये हैं इसके अलावा यहां पर मैंने मंगल के बारे में जो मैक्सिमम कुश्चन गिया इसके बात बारे में जो बात थी वो डिसक्स की हैं और आपको बताई हैं अगर आपको हमारे वीडियो पर शान आगा तो लाइज जो रोगए और से करें धन्यवाद दोस्तों